हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि अच्छे होंगे और मैं भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हूँ। तो जी अभी टाइम हो रहा है सुबह का छः और छः बजे से आज मैं अपने ब्लॉग की कर रही हूँ स्टार्टिंग। तो देखिए मॉर्निंग के टाइम पे जो देहरादून का वेदर है काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा ठंडी हवा लग चल रही है और यहाँ पे आपको दिखाई देंगे कि जो व्यू है देहरादून का तो बहुत अच्छा लग रहा था। तो यहाँ पे देखिए मम्मी आ रखी है छत पे, हम भी स्पेशली छत पे आए हुए थे और पूरे छत पे मम्मी ने लगा रखे हैं मिर्ची के प्लांट। एक्चुअल में क्या है ना कि अगर आप कोई भी प्लांट लगाते हैं, लाइक आप टमाटर लगा रहे हैं या कद्दू या कुछ भी लगाए ना, तो बंदर आके ना उसको पूरा उखाड़ दे रहे हैं या तो खा जा रहे हैं या तो पौधे की बर्बादी कर दे रहे हैं। तो इस चक्कर में ना मम्मी ने पूरे छत में जितने भी उनके पास वो मतलब लगा रखे हैं पौधे, वो सारे के सारों में उन्होंने मिर्ची के पौधे ही लगा रखे। किसी में मतलब प्लेन मिर्ची तो किसी में शिमला मिर्ची, बस वही सब कुछ मम्मी ने इसमें लगा रखा है। तो मॉर्निंग का टाइम था, हम सुबह जल्दी उठ गए थे पाँच बजे और पाँच बजे उठने के बाद फिर हम गए थे वॉक करने के लिए, सिरोला जी, मैं और अथर्व। बट क्या हुआ कि अथर्व नींद से उठा हुआ था और वो रो रहा था, तो हम उसको अपने साथ ले गए, बट ज़्यादा दूर नहीं जा पाए क्योंकि अथर्व भी थक चुका था। फिर हम ऊपर अपने रूम पे आए एंड थोड़ा वार्म वाटर पीने के बाद हम छत पे चले गए थे। तो जिस टाइम का मैं आपको व्यू दिखा रही थी वो बजे था सुबह के छः और उस टाइम पे ना हम छत पे आके थोड़ी देर गप्पे मार के अब हम जा रहे थे अपने अपने नीचे रूम पे, ताकि अब कर लेते हैं मॉर्निंग की तैयारी। और जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं एक हाउस वाइफ की तैयारी तो किचन से ही स्टार्ट होती है। तो वहाँ से आने के बाद देखिए भाभी भी किचन पे लगी हुई थी और मैं भी किचन पे आके सीधे रोटी बनाने के लिए रेडी हो गई थी। तो एक्चुअल में आज हम लोगों ने प्लान किया कि हम बनाएंगे माड़े। तो मैं यहाँ पे देखिए माड़े का बैटर तैयार कर रही हूँ और भाभी वहाँ पे पोछे की तैयारी कर रही थी। तो अभी जैसे कि मैं हर बार बोलती हूँ कि हमारा जो फैमिली है अभी थोड़ी सी बड़ी है, तो सारे काम हमें एक साथ मिलजुल के करने पड़ते हैं, जिससे हमारे सारे काम आसानी से भी हो जाते हैं और टाइम का हमें पता नहीं चलता। एंड आज तो भाभी का ऑफ था तो हम सभी लोग आराम से ही काम कर रहे थे। बट ये है कि हाँ मॉर्निंग में सभी उठ जाते हैं, सभी अपना मॉर्निंग वॉक करके फिर अपना अपना काम करते हैं। तो काफ़ी दिन से सोच रही थी कि मुझे गद्दे धूप में डालने हैं क्योंकि गद्दे थोड़े से ना स्मेल मार रहे थे। तो ये गद्दे ना थोड़े से भारी हैं और मैं बड़ी मुश्किल से ना इसको उठा पा रही थी। और जो मेरे मऊ वाले गद्दे हैं वो तो काफ़ी ज़्यादा हल्के हैं, मैं दोनों गद्दों को साथ में ले आती हूँ, बट इसको पकड़ना ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा था। और उस टाइम पे सिराज जी भी नहीं थे, वो शावर लेने के लिए गए हुए थे। तो जैसे तैसे मैंने इसको धूप में डाल दिया है। और उसके बाद देखिए मैं सारा का जो मेरा कंबल मैं बिछाती हूँ उसको भी धूप में डाल दिया और बेडशीट को मैं धोने के लिए चले गई थी अपने बाथरूम में। और उसके बाद यहाँ पे देखिए मम्मी ना जो चटनी बना रही है, चटनी बनाने के लिए मम्मी जो भी सामान छत से लेके आई थी लाइक मिर्ची, पुदीना और धनिया, तो उसमें ऐड करके मम्मी बना रही है टमाटर की चटनी। और हम यहाँ पे लगा रहे हैं एलोवेरा जेल। आज ना अचानक से प्लान बना कि अपने बालों में एलोवेरा जेल लगाते हैं, भाभी और मेरा, और भाभी का ऑफ भी था तो हम दोनों के दोनों जेल लगाना लग गए थे। भाभी लगा के चले गई थी अपने रूम पे और मैं लगा रही हूँ। एक्चुअल में होता भी एलोवेरा के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं हमारे हर चीज़ में, शायद आप उसको जूस के तौर पे यूज़ करें या अपने हेयर पे यूज़ करें या अपनी स्किन पे यूज़ करें, हर जगह पे। बट ये है कि हम खुद ही अपना ध्यान नहीं दे पाते हैं। और होता भी है कि हाउस वाइफ के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो अपना ध्यान दे, क्योंकि उसकी लाइफ में किचन, बच्चे, काम, अपना घर, बस यहीं तक सीमित हो जाता है। तो जैसे आज हम लोगों ने चलो ठीक है, हमने बोला आज हम एलोवेरा जेल लगा लेते हैं, उसके बाद और काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एलोवेरा जेल लगाने के बाद अब मैं सीधे आ चुकी हूँ बाथरूम में, क्योंकि क्या था ना कि बच्चों ने शावर लिया था, शिरोला जी ने उनको नहलाया था, तो उनके जो कपड़े थे सब वैसे ही पड़े हुए थे। तो मैंने बोला क्यों ना मैं कपड़ों को अच्छे से वॉश कर लेती हूँ, क्योंकि अभी ना भाभी पोछा लगा तब तक मेरे कपड़े धुल जाते और उसके बाद हम खाना बनाने की तैयारी करते। एंड मशीन तो है वॉशिंग मशीन, बट वो ऑटोमेटिक है ना, तो ऑटोमेटिक में ना मुझे बहुत ज़्यादा बवाला लगता है, क्योंकि मैं अपनी मशीन की आदत की ना, तो मैं सोचती हूँ कि नहीं मैं हाथ से ही धो लूँगी। तो यहाँ पे देखिए हाथ से धोने के कुछ बहुत बेनिफिट्स भी हैं हमारे शरीर के लिए, क्योंकि आजकल दिन प्रतिदिन मोटापा बढ़ता जा रहा है और क्योंकि ना हम सारे काम बहुत ही ईजीली कर लेते हैं, खड़े खड़े कर लेते हैं, कुछ भी काम हम बैठ के नहीं करते, तो होना ही है हमें मोटा। तो यहाँ पे मैंने सारे के सारे जो मेरे कपड़े थे सब धो लिए थे बच्चों के, सिलोजी के और अपनी जो बेडशीट थी वो। देन उसके बाद मैं आ चुकी हूँ किचन में, तो मैंने सोचा क्यों ना हम बनाते हैं आज चावल की रोटी। और आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरी चावल की रोटी बनना स्टार्ट हो गई है। बट प्रॉब्लम ये थी कि आज की चावल की रोटी मेरी बिल्कुल भी सही नहीं बन रही थी, क्योंकि ना लगभग टूट ही जा रही थी। मैं कितनी कोशिश कर रही थी, या तो मेरा बैटर कुछ ज़्यादा गीला हो चुका था बट नहीं बन रही थी, या तो ना जो नॉन स्टिक था उसका जो जो मतलब कोने कोने का कवर होता है ना वो शायद थोड़ा सा ख़राब हो गया था, उस वजह से नहीं बन रहा था, मुझे समझ में नहीं आता। बट जैसे तैसे बड़ी मुश्किल से कुछ बहुत बने, दो या चार बने। फिर उसके बाद ना मैंने हैंड अप कर लिया था, मैंने बोला मुझसे नहीं बन रहे। देखिए आप देख सकते हैं अभी बीच से टूटने लग गए। तो फिर भाभी ने बोला कि चलो ठीक है तुम और काम करो, तब तक मैं इसको एक बार ट्राई कर लेती हूँ, अगर मुझसे बन जाएंगे तो मैं बना लूँगी। तो मैंने बोला ठीक है। तो मैंने ये वाला ना माड़ा बनाया और उसके बाद फिर भाभी ने सारे के सारे माड़े भाभी ने बनाए, मैंने <laughs> नहीं बनाए क्योंकि मुझसे ना बार बार टूट जा रहे थे। तो तब तक मेरे जितने भी कपड़े थे वो अच्छे से पानी उनका निकल चुका था और मैंने सोचा कि जब तक भाभी ब्रेकफास्ट बनाती हैं तब तक मैं सारे कपड़ों को धूप में डाल देती हूँ, क्योंकि देखिए कपड़े काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं और मॉर्निंग में अगर कपड़े धो कर डालो ना तो सूख भी जल्दी जाते हैं, जिससे क्या होता है ना कपड़ों का जो कलर होता है वो भी फेड नहीं होता और कपड़े एकदम नए से रहते हैं। तो देखिए मॉर्निंग में ही मैंने सारे कपड़े आज लगभग उस टाइम पे आठ बजे होगा तो आठ बजे ही मैंने सारे कपड़े धूप में डाल दिए थे।
और मेरी जो आमा है उन्होंने तो मॉर्निंग में ही शावर ले लिया था, तो उन्होंने मॉर्निंग में ही अपने कपड़े सारे के सारे डाल दिए थे और जितने भी बचे कुचे कपड़े थे वो सब मैं डाल रही हूँ। और यहाँ पे देखिए कितनी अच्छी हवा भी बहुत अच्छी चल रही थी और मौसम तो बहुत ज़्यादा अच्छा था क्योंकि रात भर कल बारिश थी और बारिश की वजह से ना आज का मौसम ना काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो रहा था। तो जी देखिए सारे के सारे कपड़े मैंने डाल लिए हैं धूप में और जैसे ही मैं नीचे जाने लगी ना, आमा और मम्मी ना यहाँ पे मटर छिल रहे थे। तो यहाँ पे ना मंडे को सब्जी मंडी लगती है, तो मम्मी वहाँ से मटर लेके आई थी और हम लोग ना हर सब्जी मंडी जाते हैं, मैं और दिव्यम स्पेशली, और वहाँ जाके ना हम लोग गन्ने का जूस पी के आते हैं। तो यहाँ पे देखिए आमा भी बैठी हुई थी और हम गप्पे मारते मारते हमने सारे मटर भी छील लिए थे। देन उसके बाद हम लाए थे आम, तो हमने सोचा क्यों ना आज हम आम का बनाते हैं मैंगो शेक। तो देखिए यहाँ पे सबके लिए मैंगो शेक रेडी हो चुका है और घर पे सबने ब्रेकफास्ट कर लिया था, बस हम लोग ही बचे हुए थे। और फिर मैंने फटाफट से देखी जितने भी बर्तन हैं उनको वॉश करने लग गई थी और भाभी किचन को क्लीन करने लग गई थी। एक्चुअल में क्या था ना कि आज भाभी का जैसे कि ऑफ़ है, तो हमने सोचा था कि हम कहीं ना कहीं जाएंगे घूमने के लिए। और होता भी यही है कि जब भी हम मतलब भाभी का ऑफ़ होता है हम कहीं ना कहीं चले ही जाते हैं। तो हमने सोचा कि हम मॉर्निंग में ही जाएंगे, बट टाइम का पता ही नहीं चला। आज ना माड़ों ने बहुत ज़्यादा धोखा दे दिया हमको और करते करते दस से ग्यारह बज गया, नहीं पता चला बिल्कुल भी। और यहाँ पे देखिए भैया को ना चटनी पसंद नहीं है, मैं आपको हर बार बोलती हूँ मेरे भाई को नॉनवेज खाना बहुत पसंद है। तो उसने ना लास्ट में अपने लिए अंडा बना ही लिया, तो वो अपने लिए ऑमलेट बना रहा था और मैं यहाँ पे बर्तन वॉश कर रही थी और भाभी अपना काम कर रही थी। तो इससे क्या हुआ ना, सबका काम भी हो गया और सारा हम लोग टाइम से रेडी भी हो गए। और साइड में ना भाभी सब्जी भी बना रही, क्योंकि भैया ना अपना लंच लेके जाता है घर से ही, तो फिर उसके लिए भाभी सब्जी और रोटी रेडी कर रही थी। और नॉर्मली तो हम लोगों ने ब्रेकफास्ट में आज माड़े खाए थे और थोड़ी बहुत शाम की सब्जी बची हुई थी तो हमने वो ले ली थी। और भैया के लिए अभी देखिए यहाँ पे भैया स्पेशली अपने लिए माड़े बना, वो सॉरी ऑमलेट बना रहे हैं। तो उसके बाद उसे कुछ काम याद आ गया और वो मुझसे बातें करने में बिजी हो गया। तो फिर भाभी ने बोला चलो ठीक है मैं बना लेती हूँ। और ये लोग ना हमेशा ना ज़्यादातर भैया हाफ बॉयल ही खाता है और मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं है हाफ बॉयल अंडा खाना। तो यहाँ पे ये लोग अपना अपना देखिए काम कर रहे हैं और मैं भी अपना काम कर रही हूँ। मैंने सारे बर्तन वॉश कर लिए थे और उसके बाद मैं चली गई हूँ शावर लेने के लिए। तो अब मैं चलती हूँ शावर लेने और आपको मिलती हूँ मैं सीधे थोड़ी देर के बाद। हाय, तो कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और मैं भी बहुत ज़्यादा ठीक हूँ। तो जी आज का घर का सारा काम हो चुका था, सबने काफ़ी इंजॉय के साथ काम किया और मिलजुल के काम किया, क्योंकि क्या है ना कि अभी फैमिली कुछ ज़्यादा बड़ी है और साथ में काम करने में मज़ा भी कुछ ज़्यादा आता है। और स्पेशली जब भाभी का ऑफ होता है हम लोग गप्पे शप्पे मारते मारते टाइम का पता ही नहीं चलता। और आज तो पता है क्या हुआ, मॉर्निंग में मतलब हम लोग ना जब भी ब्रेकफास्ट बनाते हैं तो हम डिस्कस कर लेते हैं कि आज क्या बनेगा। तो भाभी ने बोला कि आज क्या बनाए, तो मैंने बोला क्यों ना आज हम माड़े बनाते हैं चावल की रोटी।
तो हम बनाना स्टार्ट करने लगे तो ना मैंने एक या दो रोटी बनाई तो मेरे कहने रोटियाँ टूटने लग गई। पता नहीं क्यों आज ऐसा हुआ कि चावल की रोटी नहीं बनी मुझसे। तो फिर मैंने भाभी को बोला कि भाभी आप ट्राई कर लो, तो भाभी ने ट्राई किया तो भाभी के कहने बन गई। अब जिस हिसाब से हमारी अभी फैमिली थोड़ी सी बड़ी है तो इस तरह से चावल की रोटी बनाने में टाइम भी काफ़ी ज़्यादा लग गया था और लगभग बज चुके थे दस और हमारा ब्रेकफास्ट नहीं हो रखा था। देन उसके बाद भाभी, मैं और भैया बचे हुए थे, बाकी सबने ब्रेकफास्ट कर लिया था। तो ब्रेकफास्ट करने के बाद अभी थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद मैं अभी आप लोगों से कर रही हूँ बातें, क्योंकि क्या था ना कि मॉर्निंग में उठ के हम थोड़ी देर फिर पापा लोगों के साथ छत में गए, छत में बैठे और लगभग यहाँ पे पाँच बजे हम उठ जा रहे हैं क्योंकि जो उजाला है वो भी हो जाता है। ऊपर से शिवराज जी बार बार मुझसे कहते कि वॉक करने के लिए चलो। वॉक करने के लिए हम गए थे बट अथर्व हमारे साथ था तो हम ज़्यादा दूर नहीं गए, बस नॉर्मली रोड में पाँच दस पंद्रह मिनट शायद वॉक किया होगा। देन उसके बाद हम घर पे आ गए थे और आके आने के बाद आपको पता ही है कि वही रूटीन होता है घर पे, कुछ ना कुछ काम रहता ही है। और जब अभी फैमिली सारे के सारे साथ में हो तो थोड़ा सा और ज़्यादा काम बढ़ जाता है। अभी हमारी पूरी फैमिली साथ में है, बस अभी मेरी दीदी नहीं है, वो अभी आगरा में है, शायद वो इस साल तो अब गर्मियों की छुट्टियों में नहीं आएगी, शायद नेक्स्ट ईयर आ जाए। तो अब आज का जो मेरा ब्लॉग था इतना ही था। अगर आपको पसंद आए तो please like share and subscribe कर दीजिएगा। आई होप कि आपको मेरे ब्लॉग पसंद आते हैं तो please like share and subscribe जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay, bye bye and take care, bye.